इस वीडियो में हम class eight playing with numbers chapter के एमसीक्यूज देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, if the four digit number x twenty seven y is exactly divisible by nine then the least value of x plus y is. तो चार डिजिट नंबर दिया है एक्स ट्वेंटी सेवन वाई और ये एग्जैक्टली डिविजिबल है नाइन से, तो इसमें जो एक्स प्लस वाई है इसकी लीस्ट वैल्यू क्या होगी ये हमें बताना है। तो देखिए, अगर x twenty seven y nine से एग्जैक्टली डिविजिबल है यानी कि डिवाइड हो जाएगा, तो सारी डिजिट का सम भी नाइन से डिविजिबल होगा। तो हम सारी डिजिट्स को प्लस करेंगे, x plus two plus seven plus y is equal to x plus y plus nine, ये डिविजिबल होगा। अब x plus Y की क्या वैल्यू होनी चाहिए ताकि x plus y plus nine पूरी तरह से नाइन से डिवाइड हो जाएगा। तो x plus Y की सबसे छोटी वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, तभी x plus y plus nine पूरी तरह से नाइन से डिवाइड होगा। तो हमारा आंसर क्या होगा? ज़ीरो, यानी कि ऑप्शन ए। हमारा आंसर है option A zero. Next question है, A two B five is exactly divisible by nine, यानी कि ए टू बी फाइव पूरी तरह से नाइन से डिविजिबल है, यानी कि डिवाइड हो जाएगा। तो इन डिजिट्स का सम भी डिवाइड हो जाएगा, तो इनका जो सम का डिजिट्स है ये डिवाइड हो जाएंगे। तो अब हम सम करते हैं, A plus two plus B plus five, तो A plus B plus seven. अब ए प्लस बी की वैल्यू सोचनी है हमें कि सेवन में ए प्लस बी की कितनी वैल्यू प्लस करें कि वह नाइन से डिवाइड हो जाए। तो अब A plus B is equal to two होना चाहिए, तभी seven plus two is equal to nine होगा। तो हमारा आंसर टू होगा, ये हमारा आंसर होगा टू, यानी कि ऑप्शन सी ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर x four y five z exactly divisible है नाइन से, यानी कि एग्जैक्टली डिवाइड हो रहा है नाइन से, तो x plus y plus z की लीस्ट वैल्यू क्या होगी।
तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, x plus four plus y plus five plus z भी डिवाइड होगा। तो x plus y plus z plus nine में x plus y plus z is equal to zero होगा, तभी यह नाइन से डिवाइड होगा, तभी ये नाइन से डिवाइड होगा, यानी कि आंसर क्या होगा, option D zero. Next question है, अगर x seven y five exactly divisible है थ्री से, तो x plus Y की लीस्ट वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ पर x plus seven plus y plus five भी थ्री से डिवाइड होगा, यानी कि x plus y plus twelve में x plus Y की सबसे छोटी वैल्यू ज़ीरो होगी, तो हमारा आंसर होगा ज़ीरो, आंसर होगा ज़ीरो, यानी कि हमारा आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें तीन होल नंबर निकालने हैं जिनका प्रोडक्ट और सम इक्वल हुए। तो हिट और ट्रायल मेथड से हमने देखा कि one plus two plus three zero होता है और one multiplied by two multiplied by three six देता है। तो वन, टू और थ्री ऐसे होल नंबर हैं जिसको प्लस और मल्टीप्लाई करने पर सेम आंसर आता है। तो हम हिट और हिट और ट्रायल मेथड से पता चल रहा है हमें कि one multiplied by nine nine देता है जो कि वन डिजिट नंबर है, और वन प्लस नाइन देता है हमें टेन जो कि है टू डिजिट नंबर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, A B multiplied by three और इसका आंसर आ रहा है सी ए बी। तो यहाँ पर three multiplied by B, B दे रहा है, तो बी फाइव या ज़ीरो हो सकता है क्योंकि three multiplied by five fifteen होता है और हम सिर्फ वंस प्लेस लिखते हैं तो टेंस प्लेस तो कैरी हो जाती है। तो थ्री मल्टीप्लाइड बाय फाइव को फाइव लिखेंगे या तो b is equal to zero होगा, तभी three multiplied by zero is equal to zero देगा। अब अगर b is equal to zero है तो ए बी में अब ए को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो हमें ए मिलेगा, यानी कि ए और थ्री को मल्टीप्लाई करने पर ए मिलेगा और सी तो वन हो जाएगा।
और यहाँ पर ए मिल गया फाइव और सी मिल गया वन। क्वेश्चन है फाइव ए बी, तो यहाँ पर हमें ए बी और सी की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पर ए माइनस फोर हमें थ्री देगा, तो इसलिए जो ए है इसकी वैल्यू हो जाएगी सेवन। फिर दूसरा वाला है बी, तो यहाँ पर बी सिक्स होगा क्योंकि बी माइनस सिक्स करेंगे तो हमें ज़ीरो मिलेगा, इसलिए बी होगा सिक्स। अब है सी की बारी, तो सी, अब हमें सी निकालना है, तो हमें पता है कि सिक्स सिक्स होता है थर्टी सिक्स, इसलिए सी की वैल्यू है सिक्स। क्वेश्चन है C B five minus two eight A और इसका आंसर आ रहा है टू फिफ्टी नाइन। तो अब B minus one minus eight is equal to five होता है, तो B minus nine is equal to five और B is equal to five plus nine is equal to fourteen होगा, इसलिए B is equal to four होगा। अब C minus one minus two is equal to two है, तो C minus three is equal to two होगा, तो इसलिए सी हो जाएगा फाइव। और ए का देख लेते हैं, तो इसका है five minus A is equal to nine, तो A is equal to five minus nine होगा या फिफ्टीन माइनस नाइन, तो फिफ्टीन माइनस नाइन कितना देता है सिक्स, यानी कि ए होगा सिक्स। तो ए की वैल्यू है सिक्स, बी की वैल्यू है फोर और सी की वैल्यू है फाइव। क्वेश्चन है C B five minus two eight A और आंसर है इसका टू फिफ्टी नाइन। तो यहाँ पर five minus A is equal to nine है, तो A is equal to five minus nine होगा, यानी कि यहाँ पे माइनस फोर आ रहा है, तो माइनस फोर तो पॉसिबल नहीं है, इसलिए A is equal to fifteen minus nine करेंगे जो कि देगा हमें सिक्स, यानी कि A is equal to six आ गया है। अब आया बी, तो बी के लिए यहाँ पे लिखा है B minus one minus eight is equal to five, यानी कि B minus nine is equal to five. तो यहाँ पर बी कितना आ जाएगा फाइव प्लस नाइन यानी कि फोर्टीन। अब जो फोर्टीन आया है इसलिए इसको हम फोर कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर जो बी लिखा हुआ है यहाँ पर ये सिंगल डिजिट में आ रहा है, इसलिए यहाँ पर हम इसको फोर कर देंगे। अगला है सी, तो C minus one minus two is equal to two, यानी कि C minus three is equal to two.
तो हम क्या लिखेंगे, c is equal to two plus three is equal to five, यानी कि फाइव आ रहा है, तो c is equal to five है। अब ए की वैल्यू आ गई हमारी सिक्स, बी की वैल्यू आ गई है फोर और सी की वैल्यू आ गई है फाइव।